बदाम की कीमतों में लगातर गिरावट देखने को मिल रही है नए बदाम ने इंदोर बजार में दस्तक दे दी नए बदाम कॉलिटी अनुसार 661 से 711 रुपे प्रतिक्विंचल तक बिखती हुई दिखार दी है व्यपारियों के अनुसार इस बर कैलिफोनिया के बदाम की फसल कम बताई जा रही है इसके इलावा डोलर रुपए के मुकाबले उस्तम सर पर है जिससे भार्तिय बदारों में बदाम की आयात पर्टाल उची बैटे लगी है फिलास्तानिय बदारों में बरसात की वज़े से घराकी का मोल नहीं बनने से बदाम की मांग कमजोर है अभी कीमते कुछ तूटी है लेकिन उमीद की जा रही है कि आगे डिमांड बढ़ने पर इसकी कीमतों में तेजी की संभावना बन सकती है दूसरी और USJ की स्टंबर की रिपोर्ट के अनुसार कैलिफोनिया ने भारत के लिए 1060 कंटेनर बादाम के और साथ ही 7 कंटेनर बादाम गिरी के जारी किये हैं जो अक्तूबर महिने में भारते बजारों में आने की संभावना है जबकि पिछले साल सितंबर में कुल 1700 कंटेनर भारत के लिए जारी किये गए थे इस हिसाब से करीब 640 कंटेनर इस बार कम जारी हुए है इसके चलते बादाम में आगे मंदी की गुंजाईश फिलाल कम है क्योंकि त्योहारों और शादियों का सिजन भरपूर होने से बादाम की मांग अच्छी रहने की उमीद की जा रही है व्यपारी मान कल चल रहे हैं कि आगे चलकर बादाम की कीमतों में तेजी बन सकती है बिरो रिपोर्ट मार्के टाइम्स टीवी